मेरी आने वाली सभी लेटिस्ट वीडियोज के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल कवितास क्रियेटिविटी को और बेल आइकन दबाना भी ना भूले ताकि आगे आने वाले सारे वीडियोज आपको सबसे पहले मिल पाएं हाई एवरीवान वेलकम बाक टू माय चैनल तो ये था रात का प्रोग्राम तो एक दिन पहले जो एक बड़ी दुरगटना होई उससे पहले हम आयते ड्रिंक इन रात को जो कि आगरा में है वाटर वॉक्स पे वहां पे हम आयते और काफी अच्छा एम्मियंस था जो मैं आप तो आप सबने एम्मियंस तो देख लिए आप है फूट की बारी जो हमने और किया था तो यहां पे मैंने हनी चिली पटैटो और किये थे जो कि बहुत टेस्टी थे खाना मुझे बहुत अच्छा लगा एम्मियंस भी अच्छा था पस थोड़ा सा वेटिंग टाइम जाता हमको काफी वेट करना पड़ा और यह था इनका प्लाटर जिसमें सोया चापता पनी टिका था स्प्रिंग रोल्स थे और यहां पर हमने और किये थे स्प्रिंग रोल क्योंकि हमें बहुत अच्छा रगए थे तो हमने दुबारा और किये थे और लास्ट जो हमने लिए था नूडल्स तो यह था हमारा उस दिन का फूड और बस इसके बाद जो हुआ हो मैं आपको नहीं बता सकती बहुत बुरा था आगे आप वीडियो में बने रहे था कि आपको पता चले कि यह क्या होने वाला था मेबी यह मेरा व्लॉग लास्ट होता अगर वो इंसिडेंस किस बार जरूर जाओ ट्राइ करो काफी अच्छा प्लेस लगा मेरे को जो लोग सिटी में रहते हैं उनके लिए तो खास कर तो यह था नेक्स दे जिस दिन मुझे ऑफिस जाना था तो यहां पर मैं ऑफिस जाने से पहले सुबा सबजी बना रही थी तो यह लौकी चने की डाल उनको काफी थोड़ा टाइडनेस लग रही थी तो यहां पर मैंने टमाटर चॉप कर लिए दनिया और यह लौकी है और आदी के टोरी चने की डाल मैंने बिगो के रख दी थी एक डेड़ घंटा पहले तो बस यहां पर मैं सरसो के तेल में ज्यादा तर कुकिंग करती हूं मुझे अच्छा रखता है सरसो के तेल में खाने में भी हल्दी होता है तो बस यहां पर सबसे बहले मैं डाल डाल देती हूं ताकि डाल थोड़ी सी न ज्यादा फ्राय हो जाए और क्रिस्पी सी रहे डाल डालने के बाद फिर मैं इसमें बैसिक मसाले हैं हल्दी नमक डाल ताकि डाल थोड़ी सी गल जाए क्योंकि मैंने थोड़ी कम देर भिगोई थी इसलिए और बस जल्दी जल्दी में बना रही थी क्योंकि ऑफिस भी जाना था और यहां पर मैंने डालने के पर टमाटर डाल दिया और जैसे टमाटर में ऑईल आने लगेगा उसके बाद मैं थोड़े से मसाले और डाल दूँगी नमक, खल्दी, लाल मिर्ज, जीरा पाउडर जो भी है यह बेसिक जो मसाले घर पे होते हैं वो बहुत जादा घर जैसी सबजी बनाई थी तो बस यहाँ पर मेरी सबजी तयार होने वाली है और आपके साथ मैं पहले वो क्लिप शियर कर रही हूं जिसके बारे मैं बात कर रही हूं फिर मैं आपको डीटेल में बताऊंगी कि हुआ क्या था यह कि पांसो सात मैं आए जो आप्सो सात में है यह पांसो सास में और था तो नहीं जाता है यह तो यह अधिन आप बबलू आएगा तुरह बबलू जैसे अंदर एंटर करेगा उसके बाद फिरी जाए जाए कि अब बबलू जैसे आता है उसके लिए उपर और इसका दिमाग होन में है तो गैस आज का दिन मतलब बहुत जादा बुरा मुझे लगा अभी तक मैं उस सीज को भूल नहीं पा रही हूं कि क्या हुआ था उस मतलब आज सुबह जब मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर की जिसमें नॉर्मल एक बंदा लिफ में जा रहे है और उस बंदे के साथ क्या ह हुआ मैं आप सब को बता रही हूं ताकि अगर आप लगों के साथ ऐसा होता है तो आप बिल्कुल ध्यान से रखिए खासकर फोन को कभी यूज मत करिये जब आप इलेक्ट्रोनिक आइटम कोई भी यूज कर रहे हो तो फोन की वज़े से उसकी जान चली गई और मतलब मेरे ओफिस के मेरे फ्रेंज कोई भी हो सकता था लेकिन हम सब मतलब मुझे बहुत बुरा लगा सोच के भी और सुबसे में बहुत परेशान थी तो मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं वह बंदा नॉर्मली पंदरा दिन पहले हमारे ओफिस के फ्लोर के नीच उसने फंदरा दिन पहले जॉइन किया था तो वह आया था जैसे ऑफिस टाइम होता है दस बजे उसका अफिस बंता तो उसमें सोचा कि मैं नीचे जाकर वेट कर लेता हूं वह नीचे जा रहा था लिफ्ट आई फिफ्ट फ्लोर पर वेट करा था लिफ्ट आई उसमें से एक बंदा बहार निकला और लिफ्ट ऊपर चली गई लेकिन जैसे कि आपको पता है कि लिफ्ट में दो चैनल होते हैं दो गेट होते हैं एक गेट जो लिफ्ट के साथ ऊपर चला जाता है एक जो फ और मैं उस टाइम जस्ट पहुंची थी बिल्डिंग में तो सब लोग बोल रहे थे कि कोई गिर गया है कोई गिर गया है किसी की डेथ हो गई है तो मैं बहुत डर गई और मैं सीडियों से जो मेरा सेकंड फ्लोर पर एक आफिस है वहां जाके मैं बैट गई थोड़ी दिर बा है कि उसके दो बच्चे हैं 15 दिन पहले जॉब लगी थी मतलब केवल उसकी गलती केवल इतनी थी कि वह फोन यूज कर रहा था और उसमें देखा ही नहीं कि नीचे प्लाटफॉर्म है या नहीं है लेकिन बिल्डिंग वालों की भी बहुत बड़ी गलती थी कि अगर लिफ तो सबसे पहले तो हमारी उसको फोन नहीं यूज करना चाहिए था और दूसरा बिल्डिंग वालों की तो गलती है बहुत जादा मैं साड हूँ मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं आप भी जब भी लिफ्ट यूज कर रहे हैं तो प्लीज थोड़ा सा ध्यान है अभी तक भी तो चले फिर आज के व्लॉग में बस इतना ही शेयर कर रहे हूं बहुत जादा अच्छा तो नहीं है बट एक अवेर्नेस के लिए मैंने शेयर किया आप लोगों के साथ आप आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक कीजिए मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को शेयर कीजिए मैं मिलती हूं आपको एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए हसते रहें मुस्कुराते रहें और कवेता उस क्रेटिविटी को देखते रहें बाई टेक वेरी गुड केर अफ यॉर्सेल्फ अपना हमेशा ध्यान और अपने आसपास के लोगों का भी ध्यान रखिए